Hello and welcome back to my channel कैसे हैं आप सब लोग आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए इंतहाई शांदार रेमेडी इसको अच्छी तरह से नोट करें इसको बनाएं और इससे फाइदा उठाएं ये है चारकोल सोप जी ये है घर में बनाया हुआ एक्टिवेटेड चारकोल का साबून ये इतना अच्छा है आपकी स्किन के लिए और इसके इतने ज्यादा फाइदे हैं कि आई वोड रेकमेंट कि आप बगेर किसी देर किये इसको जल्दी से अपने घर में अपने लिए बनाएं और इसको रोजाना इस्तमाल करें इस्पेशली जिन लोगों की स्किन ओईली है जिन लोगों को एक्नी का मसला है जिन लोगों को बड़े-बड़े पोर्स लार्ज ओपन पोर्स का मसला है उनको तो खास तोर से चाहिए कि इसको regular use में ले की आए अपनी beauty routine में तो आएं देखते हैं कि ये कारणामा हमने कैसे सर अनजाम दिया है और इसके लिए हमें क्या चाहिए मैंने एक transparent normal soap लिया है olive oil वाला soap था वो साथ में मैंने activated charcoal powder लिया है और साथ में एक बड़ा leaf लिया है aloe vera का जिसमें से हम aloe vera fresh निकाल के इस्तमाल करेंगे सिर्फ ये ingredients हैं और अब देखते हैं हमने क्या करना है जो साबून है उसको चोटे चोटे parts में काट लेना है और उसको एक double boiler के उपर रखके melt करना है उसके अंदर हमने aloe vera gel को शामिल कर देना है या fresh aloe vera को शामिल कर देना है जब वो अच्छे तरीके से melt हो जाएगा उसके अंदर हमने तकरीबन 15 ग्राम्स अफ एक्टिवेटेड चार्कॉल अड़ करना है और अच्छी तरह से उसको mix करना है अगर वो mix ना हो तो मैंने थोड़ा सा end में तकरीबन एक टेबल स्पून जितना olive oil डाला है ताकि वो अच्छी तरह से activated charcoal को mix कर दे सारी ingredients के साथ क्योंकि मुझे लग रहा था कि सारा mixture जो है वो थोड़ा dry है तो मैंने एक टेबल स्पून olive oil डाला फिर सब कुछ अच्छी तरह से mix हो गया यह देखिए यह मैंने double boiler बनाया है इसका यह कोई मुश्किल नहीं होता बनाना चोटी सी पतीली में थोड़ा सा पानी लेकर बॉयल करें उसके बाद चुला जो है उसको आप हलकी आच पे कर दें उसके अंतर आप इतना bowl रखतें जिसको आपने इंग्रेडियंस है जिसको तो आइस्ता आइस्ता वो मेल्ट होती रहेगी थोड़ा थोड़ा अगर आपको महसूस हो आपको मिक्स करना पड़ेगा बीच बीच में थोड़ा थोड़ा दिर बाद जैसे यह मैं मिक्स कर रहे हूं आइस्ता आइस्ता यह कंप्लीटली मिक्स हो जाएगा तो बहुत ज़ तो उसके बाद आपने इसको दो यह तकरीबन दो मीडियम साइज के साबुन से बनेंगे क्योंकि मेरा पास जो सोप था वो काफी बड़े साइज का था तो यह देखें यह सारा मिक्स हो गया अब मैंने मेरे पास सोप के सांचे नहीं थे तो मैंने क्या किया मैंने जो घर में इसको मैंने Porky बॉतल के बोतल मैंने टूछा की टारं की मदड आप उसको मैंने सांचा बना लिय को द्या है और सांचा की में उसको तूल यह यहा दो बड़ा स्काशिया बना लिया ₰ वी तो यह दो बड़वर जबदुस किसम के रहते हैं पलास्ट का तयार होके क्वार इसको मैंने इमेडियेटली डालने के बाद फ्रिज में रख दिया ये देखें जी इतना जबर्दस्त ये बॉटम है कोक की बॉटल का कितना प्यारा फ्लावर शेप्ट हमारे पास चार कोल सोप आ गया और दूसरा जो साबून है वो भी देखें स्क्वेयर सा वो भी हमारे पास आ गया ये दोनों अब हमारे पास तक्रीबन टू मांच के लिए काफी अराम से ये चल जाएंगी या कम असकम अगर आपने रोज सुबह शाम यूज करना है जिनको अक्नी का प्रॉब्लम है तो ये तकरीबन 30 देज के लिए तो आपका जबरदस सुलूशन बन गया चारकॉल सोप का और देखें कितनी सिंपल इंग्रेडियंट्स कितनी थोड़ी से मेनत और कितना जबरदस सा चारकॉल सोप इसके फाइदे बेशुमार है ये आपकी स्किन में से हर किसम की अबजॉब करता है और बिल्कुल आपकी स्किन को हर इंप्यूरिटी से बाग कर देता है और ओली स्किन एक्नी वालों के लिए बहुत बहुत ऐफेक्टिव है स्किन की प्राइटनेस के लिए बहुत ऐफेक्टिव है और आपकी स्किन के कलर को शाइन देता है बहुत ज्या झाल